आप देख रहे हैं इकोनॉमी का हिसाब किताब, मैं हूं अनिंद्य चक्रवर्ती। हम सब जानते हैं कल बजट आने वाला है, लेकिन अगर मैं आपसे पूछूं ये बजट होता क्या है, क्या आप बता पाएंगे? बजट के बारे में हर नागरिक को, हम सबको पता होना ज़रूरी है। इसीलिए आज के इस एपिसोड में हम आपको बजट की एबीसी बताएंगे। सरकार हमारे रोटी, कपड़ा, मकान के लिए जो भी नीतियां अपनाती है उन सब पर करोड़ों रुपए खर्च करने पड़ते हैं, लेकिन खर्च तभी हो सकता है जब आमदनी भी हो। जिस तरह हम लोगों को अपना घर चलाने के लिए कहीं से पैसे बनाने पड़ते हैं, चाहे वो कोई कारोबार से हो या नौकरी से, उसी तरह सरकार को भी आय की ज़रूरत है। इस आमदनी और खर्चे का एक ब्यौरा सरकार को हर साल देना होता है संसद को कि हम इन इन चीज़ों पर इतना खर्चा करेंगे और हमारी यहाँ यहाँ से इतनी आमदनी होगी। इसी को बजट कहा जाता है। सबसे पहले देखते हैं कि सरकार को पैसे कहाँ से मिलते हैं। सरकारी राजस्व का पचासी प्रतिशत से ज़्यादा हम लोगों से उठाए टैक्स से आता है। दो तरीके के टैक्स होते हैं। पहला है डायरेक्ट टैक्स, जिसमें आता है इनकम टैक्स यानी आयकर जो हम लोग देते हैं, और साथ कॉर्पोरेट टैक्स यानी जो कंपनियों के प्रॉफिट पर टैक्स लगता है। इन दोनों को जोड़कर बनता है डायरेक्ट टैक्स। इसके बाद आता है इनडायरेक्ट टैक्स, जैसे कि जीएसटी, एक्सपोर्ट इंपोर्ट पर कस्टम्स ड्यूटी, पेट्रोल डीजल पर एक्साइज ड्यूटी इत्यादि। आपने सुना होगा कि मिडिल क्लास के लोग कहते हैं कि हमारे टैक्स का पैसा इन लोगों पर क्यों खर्च किया जा रहा है। जैसे जेएनयू के केस में बार बार वो कहते हैं इन स्टूडेंट्स पर हमारा टैक्स क्यों वेस्ट किया जा रहा है। ये एक भ्रम है, क्योंकि इनकम टैक्स केंद्र सरकार जो टैक्स लेती है उसका एक चौथाई भी नहीं है। कॉर्पोरेट टैक्स को भी अगर आप जोड़ ले इसमें तो इनकम टैक्स के साथ ये दोनों कुल टैक्स रेवेन्यू का चौवन प्रतिशत के आसपास है। और इसमें मैं राज्य सरकार जो टैक्स लेते हैं उसको जोड़ ही नहीं रहा हूं। बाकी छियालीस प्रतिशत पैसा जीएसटी, एक्साइज और कस्टम से आता है, जो देश का हर एक नागरिक देता है, चाहे वो धन्ना सेठ हो या कोई बूढ़ा भिखारी। सरकार को एक और तरीके का राजस्व मिलता है, उसे कहते हैं नॉन टैक्स रेवेन्यू। ये कई प्रकार के होते हैं, जैसे केंद्र सरकार ने जो भी लोन दिया हो उस पर जो ब्याज मिल रहा हो, आरबीआई और सरकारी कंपनियों से मिल रहा डिविडेंड या मुनाफे का भाग, टेलीकॉम कंपनियों से मिलने वाला फीस, रोड और ब्रिज पर लगा टोल, यहाँ तक कि सरकारी परीक्षाओं पर फीस भी, ये सब नॉन टैक्स रेवेन्यू का हिस्सा है। लेकिन इन सबको जोड़कर कुल राजस्व का पंद्रह प्रतिशत भी नहीं बनता है। पिछले साल मोदी सरकार का दावा था कि 2019-20 में लगभग 17 लाख करोड़ रुपए टैक्स से आएंगे और दो लाख तिहत्तर हजार के आसपास नॉन टैक्स रेवेन्यू से आएगा। दोनों मिलाकर हुआ लगभग उन्नीस लाख अठहत्तर हजार करोड़ रुपए। फिर से बताता हूं, उन्नीस लाख अठहत्तर हजार करोड़ रुपए, यानी 20 लाख करोड़ से थोड़ा कम। लेकिन इतना सारा पैसा भी सरकारी खर्च के लिए काफी नहीं है। सरकार ने जितना भी खर्च करने का प्लान बनाया था उसके लिए चाहिए था सत्ताईस लाख चौरासी हजार करोड़, यानी आमदनी लगभग 20 लाख करोड़ और खर्चा 28 लाख करोड़ के आसपास। इसका मतलब सरकार के पास लगभग 8 लाख करोड़ रुपए कम थे। यह कहाँ से लाते? अगर आपके परिवार का खर्चा ज़्यादा और आमदनी कम हो तो आप क्या करेंगे? हो सकता है गांव में आपकी कोई ज़मीन पड़ी हो वो आप बेच दे, या पुश्तैनी कोई गहने हो वो बेच दे, या आपने अगर स्टॉक मार्केट में पैसा लगाया हो तो हो सकता है कि आप शेयर बेच दे। इसी तरह सरकार भी खर्चा भरने के लिए अपनी संपत्ति बेच सकती है, मतलब सरकारी ज़मीन, सरकारी बिल्डिंग या सरकारी कंपनी, जिसे कहा जाता है डिसइन्वेस्टमेंट। पिछले बजट में मोदी सरकार ने इस तरह की आय का लक्ष्य रखा था नब्बे हजार करोड़। इसके बाद भी सात लाख करोड़ की भरपाई करनी थी। इसके लिए उठाना पड़ा कर्जा। ये कर्जा पब्लिक से लिया जाता है, सरकारी बॉन्ड बेचकर या हम जो प्रोविडेंट फंड में पैसा डालते हैं सरकार वहां से पैसा उठाती है और हमें ब्याज देती है। सरकार की आमदनी और खर्चे में जो गैप है यानी डेफिसिट, इसी को राजकोषीय घाटा यानी फिस्कल डेफिसिट कहा जाता है। हमने सरकार की आमदनी की बात तो कर ली, अब बात करते हैं सरकारी खर्चे की। लेकिन इस पर और डिटेल में बात करने से पहले हम आपको एक चीज बता दें। ये जो मैंने पिछले बजट का उदाहरण दिया था आपको कि 2019-20 में सरकार का कुल खर्चा लगभग सत्ताईस लाख चौरासी हजार करोड़ होने वाला है, उसमें से छह लाख पैंसठ हजार करोड़ सिर्फ पुराने लोन का ब्याज चुकाने में ही चला जाएगा। मतलब सरकार को अगर ये ब्याज नहीं देना होता तो आमदनी और खर्चा लगभग बराबर का होता। तो ये ब्याज हटा दीजिए तो सरकार के पास रहता है लगभग 21 लाख करोड़ रुपए। इसको हम 100 रुपए के तौर पे देखें तो सरकार जो खर्च करती है उसके हर 100 रुपए में से 8 रुपए सरकारी कर्मचारियों के पेंशन में चला जाता है, 14 रुपए खर्च होता है रक्षा पर यानी सेना पर, 100 में से 15 रुपए खर्च होता है सब्सिडी पर, इसमें 4 रुपए फर्टिलाइजर पर किसानों को जाता है, 9 रुपए गरीबों के राशन पर, 2 रुपए एलपीजी और केरोसिन के सब्सिडी पर, कृषि पर 7 रुपए, ग्रामीण विकास पर 7 रुपए, शहरी विकास पर 2 रुपए, परिवहन जिसमें रेलवे भी आता है उस पर 100 में से 7 रुपए खर्च होते हैं और शिक्षा पर 4 रुपए। लेकिन लगभग 21 लाख करोड़ रुपए खर्च करके भी सरकार इकोनॉमी को किक स्टार्ट नहीं कर पा रही है। आप जानते हैं कि भारत की इकोनॉमी का हाल बहुत ही बुरा है, कारोबार ठीक से नहीं चल पा रहा है, कंपनियों को घाटा हो रहा है, लोगों के पास नौकरी नहीं है, उनकी आय कम हो गई है और आमदनी घट गई है, तो वो चीज़ें खरीद नहीं रहे हैं। अगर मुनाफा कम होगा तो जाहिर है कॉर्पोरेट टैक्स कम आएगा, आय कम होगी तो इनकम टैक्स कम आएगा और चीज़ें नहीं बिकेंगी तो जीएसटी भी कम प्राप्त होगा। मोदी सरकार का अनुमान था कि आज के दामों में इस साल भारत की GDP 190 लाख करोड़ से बढ़कर 211 लाख करोड़ हो जाएगी। लेकिन अब सरकार खुद अनुमान लगा रही है, खुद मान रही है कि GDP बढ़कर सिर्फ 204 लाख करोड़ होने वाला है। मतलब लगभग छह लाख साठ हजार करोड़ का फर्क आने वाला है GDP में। अर्थशास्त्री मानते हैं अगर सरकार एक रुपया खर्च करे तो इकोनॉमी पर उसका दो से तीन रुपए का असर पड़ता है। ये कैसे होता है? जैसे अगर सरकार नौकरियां बढ़ा दे, जिसको नौकरी मिली है उसके हाथ में ज्यादा पैसा आएगा। सोचिए कि उस पैसे से वो एक बाइक खरीदेगा, इससे बाइक बनाने वाली कंपनी की बिक्री बढ़ेगी, साथ में पेट्रोल पंप में पेट्रोल ज्यादा बिकेगा, वहां काम करने वाले लोगों को रोजगार मिलेगा, बाइक ठीक करने वाले मैकेनिक को भी काम मिलेगा। यानी एक सरकारी नौकरी बढ़ने से कई लोगों की आमदनी बढ़ेगी। जैसे कि मैंने कहा, सरकार अगर एक रुपया खर्च बढ़ाए तो इकोनॉमी पर उसका असर दो से तीन रुपए का होता है। याद कीजिए मैंने कहा था कि हमारी GDP सरकार के अपने अनुमान की तुलना में इस साल साढ़े छह से सात लाख करोड़ रुपए कम होने वाला है। अगर इसकी भरपाई करनी हो तो सरकार को कम से कम ढाई से तीन लाख करोड़ रुपए और खर्च करने पड़ेंगे। और इसका मतलब है कि अगले साल का राजकोषीय घाटा कम से कम दस लाख करोड़ होना पड़ेगा। इस साल का राजकोषीय घाटा GDP का तीन दशमलव चार प्रतिशत था। अगले साल के लिए कम से कम चार दशमलव चार प्रतिशत खर्च करना होगा। प्रॉब्लम यह है कि एफआरबीएम एक्ट नामक एक कानून से सरकारों ने अपने हाथों में बेड़ियां डाल रखी है कि राजकोषीय घाटे को तीन प्रतिशत के आसपास रखना होगा। क्या मोदी सरकार जो इतनी आसानी से बड़े-बड़े कानून बदल रही है, इस एफआरबीएम कानून को बदलकर सरकारी खर्च बढ़ाने को तैयार होगी? इसका जवाब अब कुछ ही घंटों में हमें मिल जाएगा।